सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के तृतीय पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है स्वर मात्राणी। तो चलिए शुरू करते हैं। तृतीय पाठ स्वर मात्राणी। जब स्वरों को वर्णों के साथ मिलाकर लिखा जाता है, तब उनका रूप बदल जाता है। स्वरों के इस बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती, यह व्यंजन में, में पहले से ही जुड़ा होता है। जैसे क बराबर क जमा अ, ठीक है, च बराबर च जमा अ आदि। तो बच्चों, जो ये आपका पाठ है स्वर मात्राणी, इसमें बताया गया है कि जब हम स्वरों का प्रयोग वर्णों के साथ करते हैं, अर्थात व्यंजन वर्णों के साथ करते हैं, तब उनका रूप बदल जाता है। ठीक है, हमें पता है कि व्यंजन वर्णों का उच्चारण स्वरों के बिना नहीं होता। जब हम उनका प्रयोग स्वरों के साथ करते हैं तब स्वरों को मात्रा कहा जाता है। स्वरों का जो रूप बदल जाता है उसे हम मात्रा कहते हैं। तो हर स्वर की अलग-अलग मात्रा होती है, लेकिन जो अस्वर होता है उसकी कोई मात्रा नहीं होती, क्योंकि वो व्यंजनों में पहले से ही जुड़ा रहता है। जैसे क अगर हम बोल रहे हैं तो हमें लास्ट में अ की ध्वनि सुनाई दे रही है। जब हम इसको विच्छेद अलग-अलग करके लिखेंगे तो क नीचे हलंत लग जाएगा और जमा अ होगा, तो अब हम बोलेंगे क। ठीक है, तो चलिए अब हम चित्रों के माध्यम से इनको समझते हैं। अन्य स्वरों की मात्राएं इस प्रकार हैं। तो जो सबसे पहले हमारा अ है उसकी कोई मात्रा नहीं होती। ठीक है, तो यहाँ पर वर्णों को मिलाकर दिखाया गया है। त जमा श जमा क बराबर तक्षकः। तक्षका मतलब बढ़ई, बढ़ई को बोलते हैं तक्षक। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ त है, श है और क। तो जो त है उसमें अ का साउंड आ रहा है, यानी अ की मात्रा मिली हुई है। श में भी अ की मात्रा मिली हुई है। ठीक है, इसलिए इसकी कोई मात्रा नहीं होती, केवल इसकी ध्वनि होती है। जो हमारा अगला स्वर है वो है आ। आ की इस प्रकार की मात्रा होगी। ठीक है, एक डंडे के रूप में इसकी मात्रा रहती है और इसका उच्चारण होता है प जमा आ जमा द जमा प। ठीक है, इसका उच्चारण जब हम करते हैं पा के साथ आ की मात्रा लगी है तो पा हो जाएगा। प और आ की मात्रा लगा दी प, द प, पादपः। क्या बन गया? पादप मतलब पौधा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं ई। जो ई स्वर है उसकी मात्रा किस प्रकार की होती है? इस प्रकार की होगी। और जब हम इसको मिलाकर बोलेंगे, छोटी की मात्रा जमा प जमा क, अह मतलब ये हो गया पीकह पीकह, ठीक है। प पर ई की मात्रा लगा दी तो पी हो गया। कहा मतलब कोयल, ठीक है, हम बोलते हैं कोयल को। नेक्स्ट है ई, ठीक है, बहुत से लोग इसको बड़ी ई भी बोलते हैं, ठीक है। तो ई की मात्रा होती है ये वाली, और जब हम इसको किसी वर्ण के साथ मिलाकर बोलते हैं तो म जमा ई जमा न मतलब मीन, म का मी हो जाएगा, ठीक है। ई की मात्रा लगते ही मीनः मतलब मछली। नेक्स्ट है उ। उ की मात्रा का हम प्रयोग किस प्रकार से करेंगे? ये है हमारी उ की मात्रा, तो हम इसका जब उच्चारण करते हैं वर्ण में मिलाकर तो श जमा उ जमा कह मतलब श का शु हो जाएगा, शुकः। शुकः मतलब तोता, तोते को शुका कहते हैं। जैसे उ, बड़े उ की मात्रा है ये, ये मात्रा होती है इसकी, और इसको हम जब वर्णों के साथ प्रयोग करते हैं म जमा य जमा उ जमा र, तो य पर उ की मात्रा लगी तो यू हो गया, तो उच्चारण होगा मयूरः मतलब मोर। नेक्स्ट है री। री, री की मात्रा का प्रयोग हम किस प्रकार से करेंगे? ये है री की मात्रा। री की मात्रा इस प्रकार की होती है, और जब हम इसका वर्ण के साथ उच्चारण करते हैं तो व जमा री जमा श मतलब वृक्ष, री का साउंड आएगा, वृक्ष मतलब पेड़। नेक्स्ट है री। री, इसकी मात्रा इस प्रकार की होगी, और जब हम इसका वर्ण के साथ उच्चारण करेंगे तब, और जब हम इसका उच्चारण करते हैं किसी वर्ण के साथ तो ई जमा प जमा ता जमा री जमा ण जमा म, शब्द बन गया पितृणम। ता के नीचे री लगा है तो त्रि के बाद आएगी पितृणम, ठीक है, पिता का कर्ज। अब अगला वर्ण देखते हैं ली। ली स्वर की कोई मात्रा नहीं होती, ये अपने मूल रूप में ही प्रयोग होता है। जब हम इसका प्रयोग करते हैं तो ये अपने मूल रूप में प्रयोग होगा, इसकी कोई अलग से मात्रा नहीं होगी, ठीक है। अगला देखते हैं ए। अगला जो है ए, ए की मात्रा इस प्रकार से होती है, और जब हम इसका प्रयोग करते हैं वर्ण में तो का जमा ई जमा शह तो बन जाएगा केशः। का में हम ए की मात्रा लगा रहे हैं तो के, के हो गया केशः, और इसका अर्थ है बाल। नेक्स्ट आता है आई की मात्रा, इस प्रकार की होगी आई की मात्रा, और जब हम इसका किसी वर्ण के साथ प्रयोग करेंगे तो श जमा आई जमा लह, श जमा आई का प्रयोग करें तो शई और ल, शैलह। शैलह मतलब पहाड़, ठीक है। अब अगला देखते हैं ओ। अगला है ओ। ओ की मात्रा इस प्रकार की होती है, ठीक है। और जब हम इसका वर्ण के साथ प्रयोग करते हैं, य जमा ओ जमा ध जमा अ, योद्धा। या के साथ ओ लगाए तो यो हो गया, योद्धा। नेक्स्ट है औ की मात्रा, इस प्रकार की होगी औ की मात्रा। और जब हम इसका वर्णों के साथ प्रयोग करेंगे, च जमा औ जमा र, ह मतलब चौरह, क्या बनेगा? चौरह। और उसमें जब हम चा के साथ लगा रहे हैं तो चौ रह, चौरह बन गया। नेक्स्ट आती है अंग। अंग, नेक्स्ट जो स्वर है अंग, उसकी मात्रा इस प्रकार से बिंदु के रूप में रहती है जो शब्दों के ऊपर लगती है, ठीक है। तो अब हम वर्णों के साथ देखते हैं किस प्रकार से प्रयोग करते हैं इसका। अ जमा अंग जमा सह, हंस। हन की आवाज आ रही है, ना का साउंड दे रही है, हंस सह, ठीक है। नेक्स्ट आता है अह। अह, अह का प्रयोग हमेशा विसर्ग के रूप में होता है, दो बिंदियां लगती हैं लास्ट में शब्द के। तो चलिए वर्णों के साथ इसका प्रयोग देखते हैं। ग जमा ज जमा अह, ठीक है, बन गया गजहा। ये अह का साउंड देता है, आ की ध्वनि, अह कट, ये अह की ध्वनि देता है, ठीक है। गजहा मतलब हाथी। तो हमने इस पाठ को अच्छे से उच्चारण के साथ पढ़ लिया है। अब हम इसके अभ्यास कार्य को कर लेते हैं। अभ्यास, ठीक है। तो चलिए हमने पाठ पढ़ा है अच्छे से, प्रश्न पढ़ते हैं और करते हैं। लिखितम से पहला प्रश्न है, चित्राणि दृष्ट्वा तेषां नामानि उचित मात्राया पूरे चित्र देखकर उनके नाम उचित मात्रा से पूरे कीजिए। हमें चित्र देखकर उचित मात्रा लगानी है। जो पहला चित्र है वो एक पौधे का है जिसे हम संस्कृत में पादप कहते हैं। तो पादप में आ की मात्रा का प्रयोग होगा, आ की मात्रा, ठीक है। नेक्स्ट जो चित्र है वो कोयल का है जिसे संस्कृत में पीकह कहा जाता है, तो हम ई की मात्रा का इसमें प्रयोग कर देंगे। नेक्स्ट चित्र है मछली का जिसे हम संस्कृत में कहते हैं मीनः, और इसमें हम ई की मात्रा लगा देंगे, मीनः। नेक्स्ट चित्र देखते हैं किसका है, एक तोते का चित्र है। हमें पता है हम तोते को संस्कृत में शुका कहते हैं और इसमें हम छोटे ऊ की मात्रा का प्रयोग करते हैं, ऊ की मात्रा लगा देंगे, शुकः। नेक्स्ट जो है वो वृक्ष का चित्र है। वृक्ष में हमेशा री लगता है नीचे, तो हम री को लगा देंगे, री की मात्रा का हमने इसमें प्रयोग किया है। नेक्स्ट जो चित्र है वो एक चोर का है, चौरह कहते हैं संस्कृत में, तो औ की मात्रा हम इसमें लगा देंगे। तो बच्चों हमने इस प्रश्न को अच्छे प्रकार से संपन्न कर लिया है। अब हम अगला प्रश्न पढ़ते हैं।
स्वरान तेषां मात्राणि सह सुमिलयत, स्वरों को उनकी मात्राओं से मिलाइए। तो चलिए मिलाते हैं, कौन से स्वर की कौन सी मात्रा है। दो कॉलम दे रखे हैं, स्वर और मात्राएं। तो चलिए मिलाते हैं। आ, आ की कौन सी मात्रा होगी? ये वाली। ई की कौन सी होती है? ई की ये वाली। ई की ये वाली। री, ये होगा री। आई की मात्रा, औ की मात्रा, अंग की मात्रा और छोटा ऊ रह गया था, छोटे ऊ की मात्रा। तो बच्चों, हमने इस पाठ के अभ्यास कार्य को अच्छी प्रकार से संपन्न कर लिया है। तो बच्चों, आज हमने आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के तृतीय पाठ स्वर मात्राणी का अच्छी प्रकार से उच्चारण के साथ अध्ययन किया। हमने सीखा कि कौन से स्वर की मात्रा कौन सी होती है, उसका वर्णों के साथ किस प्रकार से हम प्रयोग कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छे से पाठ समझ आया होगा। आप जरूर उसे उच्चारण के साथ पढ़ेंगे, उसकी मात्राओं को समझने की कोशिश करेंगे, अभ्यास कार्य को फिर से जरूर कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।